Hello friends, welcome to our channel LearningNotebook. आज इस वीडियो में हम Class 3 English Grammar का टॉपिक Sentences पढ़ेंगे। इस चैप्टर में मैं आपको समझाऊंगी कि Statements किसे कहते हैं, Questions किसे कहते हैं और इनसे रिलेटेड हम खूब सारी प्रैक्टिस Exercise भी करेंगे। और अगर आपको Class 3 English Grammar का कोई और टॉपिक समझना हो तो हमने अपने चैनल LearningNotebook पर Class 3 English Grammar का पूरा सिलेबस कवर करा हुआ है। आप उन वीडियोस को भी जरूर देखिए। आइए फ्रेंड्स, आज स्टार्ट करते हैं Sentences से। तो सेंटेंस क्या होते हैं? A sentence is a group of words that has a complete meaning. तो सेंटेंस वर्ड्स का ग्रुप होते हैं जिनको मिलाकर एक मीनिंग बनता है, वो मीनिंगफुल होते हैं Sentences. आइए कुछ एग्जाम्पल्स के थ्रू इसको समझाती हूँ। इन द पार्क, तो ये एक वर्ड्स का ग्रुप है, तीन वर्ड्स हैं इधर, इन द पार्क यानी पार्क में, पर ये एक कंप्लीट सेंटेंस नहीं है क्योंकि इसका कोई मीनिंग नहीं बन रहा। पार्क में बस इतनी इंफॉर्मेशन है, कंप्लीट मीनिंग नहीं है। नेक्स्ट है प्ले इन द पार्क यानी खेलते हैं पार्क में। अब इसका क्या कोई मीनिंगफुल है? ये नहीं, इसका कंप्लीट मीनिंग नहीं है। ये भी चाहे ग्रुप है वर्ड्स का, पर यहाँ पे भी कंप्लीट मीनिंग नहीं निकल रहा। कौन खेलता है पार्क में, ऐसी कोई इंफॉर्मेशन नहीं है। अब ये तीसरा पढ़िए, ये कह रहा है we play in the park यानी हम पार्क में खेलते हैं। ये जो है ये कंप्लीट मीनिंग दे रहा है, तो ये होता है सेंटेंस। ये ऐसे वर्ड्स का ग्रुप है जो मिलकर एक कंप्लीट मीनिंग दे रहे हैं, तो ऐसे Sentences को हम कहते हैं एक complete sentence. And a sentence always begins with a capital letter. और जो सेंटेंस होता है वो हमेशा स्टार्ट होता है कैपिटल लेटर से। जैसे कि आप इस वाले सेंटेंस में देखिए, we play in the park, तो यहाँ पे जो वी है, जो स्टार्टिंग इसका वर्ड है, वो कैपिटल लेटर से शुरुआत हो रही है इसकी, ठीक है। तो याद रखिए, sentence is a group of words that has a complete meaning. आइए अब इसके ऊपर एक छोटी सी मैं आपको प्रैक्टिस Exercise करवाती हूँ। Tick if group of words is a sentence. तो यहाँ पे हमें ग्रुप ऑफ वर्ड्स गिवन है, हमें बताना है कि वो सेंटेंस फॉर्म कर रहे हैं या नहीं कर रहे। उनसे अगर कंप्लीट मीनिंग निकलता है तो वो सेंटेंस होंगे, नहीं तो नहीं होंगे। पहला है लाफिंग इज द बेबी, तो क्या मतलब है इसका? हंस रहा है बेबी। अब देखिए ये जो वर्ड्स हैं ये प्रॉपरली अरेंज नहीं है, तो इससे कंप्लीट मीनिंग नहीं निकल रहा। ये होना चाहिए sentence the baby is laughing, जब ये कहलाएगा एक सेंटेंस, तो ये अभी सेंटेंस नहीं है, तो हमने इसको क्रॉस कर दिया।
नेक्स्ट है the clouds are in the sky, यानी बादल आसमान में है। ठीक है, तो यहाँ पे जो ये वर्ड्स हैं, ये ग्रुप ऑफ वर्ड्स हैं, ये प्रॉपरली अरेंज्ड हैं, ये एक कंप्लीट मीनिंग दे रहे हैं, इसलिए ये एक सेंटेंस है। Next, friend I am talking to my. देखिए अब ये चाहे कहने को ये ग्रुप ऑफ वर्ड्स है, बट ये प्रॉपरली अरेंज नहीं है, इसलिए इनका कोई मीनिंग नहीं निकल रहा, तो ये एक सेंटेंस नहीं है। इसका सेंटेंस होना चाहिए था I am talking to my friend, जब ये एक सेंटेंस कहलाता, right. Next, the ducks are swimming in water, जो डक्स हैं वो पानी में तैर रही हैं, सही मीनिंग निकल रहा है, तो ये एक सेंटेंस है। ठीक है, तो अब आपको समझ में आया कि चाहे ग्रुप ऑफ वर्ड्स गिवन हो हमें, पर वो प्रॉपरली अरेंज होने चाहिए और उनका मीनिंग निकलना चाहिए, जब भी वो सेंटेंस कहलाते हैं। और कुछ देखते हैं words, loves us our class teacher very much. अब देखिए यहाँ पे भी ये जो वर्ड्स हैं ये कोई मीनिंग नहीं दे रहे हैं, ये प्रॉपरली अरेंज नहीं है, तो ये एक सेंटेंस नहीं है। इसका क्या सेंटेंस बनेगा? Our class teacher loves us very much, यानी जो हमारी क्लास टीचर है वो हमें बहुत प्यार करती है। देखिए अब कैसे इनका मीनिंग निकल आया है ना इन वर्ड्स का, तो ये एक सेंटेंस हुआ। Next, rose bushes in the lawn. अब ये कंप्लीट सेंटेंस नहीं है क्योंकि हमें इसका मीनिंग पूरा नहीं निकल रहा है। इधर क्या बोल रहा है, ये बोल रहा है कि रोज की झाड़ियां लॉन में, बस इतना है, रोज की झाड़ियां लॉन में। अब अगर मैं इसको लिख दूं there are rose bushes in the lawn, तो ये एक बन जाता है सेंटेंस, ठीक है, कि रोज की झाड़ियां हैं लॉन में, ठीक है, तो ये एक सेंटेंस बन गया। और फ्रेंड्स इधर देखिए, ये जितने भी Sentences हैं इनमें पहला लेटर कैपिटल है, right. Now friends, a sentence can be a question और अ Statement. तो अब जो सेंटेंस होता है वो एक क्वेश्चन भी हो सकता है और वो एक Statement भी हो सकता है। तो आइए अब मैं आपको बताऊंगी कि क्वेश्चन क्या होते हैं और Statement क्या होती है। क्वेश्चंस पहले समझते हैं। Some Sentences ask a question. कुछ Sentences क्वेश्चन पूछते हैं। A question always ends with a question mark. और जो क्वेश्चन होता है वो हमेशा खत्म होगा एक क्वेश्चन मार्क से। क्या होते हैं क्वेश्चन मार्क? अभी देखिए मैं आपको एग्जांपल से समझाती हूँ। ये है व्हाट इज योर नेम और फिर उसके बाद ये लगा हुआ है क्वेश्चन मार्क, तो इसे कहते हैं क्वेश्चन मार्क। तो ये जो सेंटेंस है ये एक क्वेश्चन पूछ रहा है कि प्रश्न पूछ रहा है कि तुम्हारा नाम क्या है, तो इसको कहेंगे हम क्वेश्चन, जो हमसे कुछ पूछें।
नेक्स्ट है वेयर do you live, तुम कहाँ रहते हो? तो ये भी एक क्वेश्चन पूछ रहा है। What is your school's name, तुम्हारे स्कूल का नाम क्या है? तो देखिए ये जो तीनों सेंटेंसेस हैं यहाँ इनमें हमसे कुछ पूछा जा रहा है, तो इनको हम कहेंगे क्वेश्चंस, और ये तीनों ही एंड हो रहे हैं क्वेश्चन मार्क से। ठीक है, तो ये सेंटेंस है जो क्वेश्चन पूछता है। अब नेक्स्ट है Statement. Statement क्या होती है? A statement is a sentence which says something. जो Statement होती है वो ऐसा सेंटेंस होती है जो कुछ बोल रही है, बता रही है। क्वेश्चन तो क्वेश्चन पूछता है, बट Statement बताती है। It ends with a full stop, और जो Statement होती है वो एंड होती है एक फुल स्टॉप से। For example, my name is Stuti, मेरा नाम स्तुति है। तो ये कुछ बता रहा है, ये जो सेंटेंस है ये कुछ बता रहा है। क्या बता रहा है? मेरा नाम स्तुति है। और देखिए ये एंड हो रहा है फुल स्टॉप से, ये जो डॉट होती है इसको फुल स्टॉप कहेंगे। इसी तरह से नेक्स्ट, uh, Statement है आई लिव इन मुंबई, मैं मुंबई में रहती हूँ। तो यहाँ पे भी जो ये सेंटेंस है ये एक इंफॉर्मेशन दे रहा है, बता रहा है कि मैं मुंबई में रहती हूँ, तो ये भी एक Statement है। I like chocolates, मुझे चॉकलेट्स पसंद हैं। ठीक है, तो ये भी एक Statement है। तो ये जो तीनों ही सेंटेंसेस हैं ये स्टेटमेंट्स हैं, क्योंकि ये कुछ कह रहे हैं, कुछ बता रहे हैं, और ये एंड होते हैं हमेशा एक फुल स्टॉप से। अब इसके ऊपर आइए हम एक Exercise करते हैं। पुट अ फुल स्टॉप और क्वेश्चन मार्क। तो हमें कुछ सेंटेंसेस गिवन है इधर, हमें उनको आइडेंटिफाई करना है कि अगर वो क्वेश्चन है तो हम क्या लगाएँगे, क्वेश्चन मार्क, और अगर वो Statement है तो हम फुल स्टॉप लगाएँगे। तो पहला सेंटेंस है do you like ice cream. अब देखिए यहाँ पे हमसे क्या क्वेश्चन पूछा जा रहा है कोई, या कोई बताया जा रहा है? हमसे यहाँ एक क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि क्या तुम्हें आइसक्रीम पसंद है, तो इसके आगे हम क्वेश्चन मार्क लगाएँगे। अब नेक्स्ट सेंटेंस है यस it is yummy, हाँ वो बहुत यमी है। तो देखिए यहाँ पे बताया जा रहा है कि हाँ वो बहुत यमी है, तो इधर क्या है ये, ये एक Statement है, तो हम फुल स्टॉप लगाएँगे। Next, what flavours do you like. अब पूछा जा रहा है कि तुम्हें कौन से फ्लेवर्स पसंद हैं, तो ये भी क्या है, ये भी एक क्वेश्चन है, तो हम क्वेश्चन मार्क लगाएँगे। फिर वो कहता है I like strawberry, तो उसने आंसर करा कि मुझे स्ट्रॉबेरी यानी स्ट्रॉबेरी फ्लेवर पसंद है, तो यहाँ पे उसने बताया है कुछ, तो ये एक Statement है, तो हम फुल स्टॉप लगाएँगे। ठीक है फ्रेंड्स, और कुछ Sentences देखते हैं। In winters many birds come to this lake. सर्दियों में बहुत सारे बर्ड्स इस लेक पर आते हैं। अब यहाँ पे क्या हो रहा है, क्या आपसे कोई क्वेश्चन पूछा जा रहा है? नहीं, यहाँ पे कोई क्वेश्चन नहीं पूछा जा रहा, यहाँ पे हमें इंफॉर्मेशन दी जा रही है, हमें कुछ बताया जा रहा है, तो इसलिए हम इधर फुल स्टॉप लगाएंगे। Next, when will our exam start? हमारा एग्जाम कब स्टार्ट होगा? तो ये भी एक क्वेश्चन है, कुछ पूछा जा रहा है, प्रश्न है ये, तो इसलिए हम इधर क्वेश्चन मार्क लगाएंगे इसके एंड में। Have you ever seen a snowfall? क्या तुमने कभी कोई स्नोफॉल देखी है? तो यहाँ पे भी कुछ क्वेश्चन पूछा जा रहा है, तो इसलिए इधर क्वेश्चन मार्क लगेगा। वेयर आर यू स्टेइंग? तुम कहाँ रह रहे हो? पूछा जा रहा है, कुछ क्वेश्चन है, तो हम लगाएंगे क्वेश्चन मार्क। अब नेक्स्ट टॉपिक है हमारा Statements टू Questions। इसमें हम सीखेंगे कि Statements को Questions में कैसे बदल सकते हैं। जैसे कि एक ये सेंटेंस है, स्तुति इज हैप्पी, तो ये एक Statement है। यहाँ पे हमें एक इंफॉर्मेशन दी जा रही है, एक बात बताई जा रही है कि स्तुति खुश है। अब अगर मेरे को इसका क्वेश्चन फॉर्म करना है, मेरे को पूछना है कि क्या स्तुति हैप्पी है, क्या स्तुति खुश है, तो इसको हम क्वेश्चन बनाना है, तो हम क्या करेंगे, सिंपली हमें ये जो वर्ब है इज, इसको स्टार्टिंग में लिख देना है, बाकी सेंटेंस ऐसे ही रहेगा, इज स्तुति हैप्पी, और फिर एक क्वेश्चन मार्क लगा देना है। तो ये बन गया क्या स्तुति हैप्पी है, तो ये क्वेश्चन बन गया। तो इस तरह से हमने एक Statement को क्वेश्चन में बदल दिया। एक और एग्जाम्पल देखिए, ही वॉज एब्सेंट। अब ये एक Statement है, इसका मतलब है कि वो एब्सेंट था। अब अगर इसका क्वेश्चन बनाना है, हमें पूछना है कि क्या वो एब्सेंट था, तो हम क्या करेंगे, सिंपली हम इस वर्ब को, कौन सी वर्ब है इधर, वॉज, उसको पहले लिख देंगे और बाकी हम सेंटेंस ऐसे ही लिखेंगे। तो बन जाता है क्वेश्चन वॉज ही एब्सेंट, और क्वेश्चन मार्क जरूर लगाना है फ्रेंड्स। तो ये क्वेश्चन बन गया है कि क्या वो एब्सेंट था। तो बहुत ही आसान है एक Statement को क्वेश्चन में बदलना, सिर्फ हमें वर्ब को सब्जेक्ट से पहले लिखना होता है। नेक्स्ट देखिए, दे आर टॉकिंग लाउडली। तो ये एक Statement है, ये कह रहा है कि वो बहुत ऊंचे ऊंचे बात कर रहे हैं। अब हमें इसको क्वेश्चन बनाना है, हमने पूछना है कि क्या वो बहुत ऊंचे ऊंचे बात कर रहे हैं। तो इसमें हम क्या करेंगे, ये जो हेल्पिंग वर्ब है आर, इसको हम स्टार्टिंग में ले आएंगे, सब्जेक्ट से पहले लिख देंगे, बाकी सब सेम रहेगा। Are they talking loudly and then we will put a question mark. तो ये बन गया कि क्या वो ऊंचे ऊंचे बात कर रहे हैं, तो हमने एक Statement का क्वेश्चन बना दिया है ऐसे।
नेक्स्ट है she is playing, वो खेल रही है। अब इस Statement को क्वेश्चन बनाना है कि क्या वो खेल रही है, तो इसके लिए हम हेल्पिंग वर्ब जो इज है उसको सबसे पहले लिख देंगे, is she playing, और फिर क्वेश्चन मार्क, यानी क्या वो खेल रही है। ठीक है, now let's do a practice exercise on this. Change these statements into questions. So here we are given with some statements and we have to change them into questions. तो अभी जैसे मैंने आपको सिखाया है वैसे ही करना है हमने। पहली Statement है she is flying a kite, यानी वो काइट उड़ा रही है, पतंग उड़ा रही है वो। तो इसको मेरे को अब क्वेश्चन बनाना है, मैंने पूछना है कि क्या वो पतंग उड़ा रही है। तो इसके लिए क्या करूंगी मैं, ये जो हेल्पिंग वर्ब है इसको मैं सबसे पहले लिख दूंगी और बाकी सारा सेंटेंस सेम रहेगा। तो बन गया question is she flying a kite, ठीक है, और फिर क्वेश्चन मार्क लगा देंगे हम, तो ये बन गया कि क्या वो पतंग उड़ा रही है। नेक्स्ट है the old farmer is happy, यानी वो जो बूढ़ा फार्मर है वो खुश है। अब इसका क्वेश्चन क्या बनेगा कि क्या बूढ़ा फार्मर खुश है। तो इसको क्वेश्चन को हम इंग्लिश में कैसे लिखेंगे, अब ये जो इज है हेल्पिंग वर्ब है इसको सबसे पहले लिख देंगे, is the old farmer happy and then question mark. Next statement, the students are playing football, students football खेल रहे हैं। अब क्वेश्चन क्या बनेगा इसका कि क्या स्टूडेंट्स फुटबॉल खेल रहे हैं, तो क्वेश्चन बन जाएगा are the students playing football और फिर क्वेश्चन मार्क लगा देंगे। ठीक है, तो हमने सिंपली जो हेल्पिंग वर्ब थी उसको पहले लिख दिया। तो फ्रेंड्स अगर आपको ये वीडियो अच्छी लग रही हो तो इसको लाइक जरूर करें। अब नेक्स्ट Statement है he is painting, यानी वो पेंटिंग कर रहा है, वो पेंट कर रहा है। तो इसका क्वेश्चन क्या बनेगा कि क्या वो पेंट कर रहा है, तो इसके लिए हम इज को पहले लिख देंगे और फिर ही painting, is he painting question mark. तो ठीक है, इस तरह से बहुत ही आसानी से हम Statements को Questions में बदल सकते हैं।